मेरे प्यारे बच्चों, modern physics का एक और जोड़दार सवार जहाँ पर आपको दिया गया है कि wavelength of alpha particle याँ wavelength of proton बराबर है डीप अगली इस wavelength का formula है lambda बराबर h by p क्योंकि wavelength बराबर है, इसका मतलब है h तो constant है, इसका मतलब है momentum बराबर यानि momentum बराबर है, यानि mass of proton, velocity of proton किसके बराबर हो जाएगी, mass of alpha, velocity of alpha के बराबर हो जाएगी अगर आप समझ पा रहे हैं तो vp by vl, v alpha कितना हो गया mass of alpha by mass of proton मेरे बच्चों, comment करो answer में कि इसका answer क्या आ रहा है और प्लीज देखो, 2018 का एक हल्वा प्रश्व हम पूरी के पूरे modern physics को पिछले पांच सालों की with the help of thoughts cover कहा रहे हैं तो प्लीज लाइक अस, subscribe और comment करने ना भूलो All the best मेरे बच्चों